इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते है यह हमारी आंत में भोजन के सरल ग्लूकोज, यानि की शरकरा में टूटने को धीमा करने में मदद करता है, जिससे भोजन के बाद रक्ट शरकरा के स्तर में वृध्धी कम हो जाती है. यह मूत्र के माध्यम से आपके शरीर से अतिरेक्ट ग्लूकोज को बाहर निकालने में भी मदद करता है. रक्ट शरकरा के स्तर को कम करना मधुमे के प्रबंधन का एक अनिवार्य हिस्सा है. यदि आप स्तर को नियंत्रित कर सकते हैं, तो आप मधुमे की गंभीर जटिलताओं जैसे कि गुर्दे की क्षती, आखों की क्षती, तंत्रिका समस्याओं और अंगों के नुकसान के जोखिम को कम कर सकते हैं. अगर आपको टाइप 2 डाइबिटीज है और आपको पहले से ही हिर्दे रोग है तो गलिमी टाइम एमवी 2 मिली ग्राम, 500 मिली ग्राम, 0.2 मिली ग्राम टैबलेट हिर्दे रोग से मरने के जोखिम को कम करेगा. उच्चित आहार और व्यायाम के साथ इस दवा को नियमित रूप से लेने से आपको सामान्य स्वस्थ जीवन जीने में मदद मिलेगी. आपको इसका उपयोग तब तक करते रहना चाहिए जब तक यह निर्धारत किया गया है क्योंकि यह आपके भविश्य के स्वास्थी की रक्षा कर रहा है. इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें. इसे पूरा निगल लें. इसे चबाएं, कुछले या तोड़े नहीं. ग्लिमी टाइम एमवी 2 मिली ग्राम, 500 मिली ग्राम, 0.2 मिली ग्राम टैबलेट को खाली पेट लेना है. ग्लिमी टाइम एमवी 2 मिली ग्राम, 500 मिली ग्राम, 0.2 मिली ग्राम टैबलेट तीन एंटी डायबिटिक दवाओं का मिश्रण है. ग्लिमिपाइराइड, मेटफॉमि प्रत्यूरिया है जो रक्त शरकरा को कम करने के लिए अग्ण्याशिद्वारा जारी इंसुलिन की मात्रा को बढ़ा कर काम करता है। मेटफॉमिन एक बिगवानाइड है जो लीव में ग्लूकोज के उत्पादन को कम करता है। आतों से ग्लूकोज के अवशोशन में देरी करता है और इंसुलिन के प्रती शरीर की समविधन शीलता को बढ़ाता है। वो ग्लिबो से एक अलफा ग्लूकोसिडस अवरोधक है जो जटल शरकरा को ग्लूकोज जैसे सरल शरकरा में तूटने से रोकता है। यह भुजन के बाद रक्त शरकरा के स्तर को बहुत अधिक स्तर तक बढ़ने से रोकता है।